नाजरीन आदाब, बहुत इस्तकबाल है आपका हमारे इस विशेष ई विद्या चैनल नंबर थ्री पर और मैं हूँ आपकी मेज़बान याशु गांधी। और हमारा आज का जो मौजू है वो है उर्दू तीसरी जमात के लिए और जो हमारे आज का सबक है वो है हमद। और इस पर तफसील से मालूमात फराहम करने के लिए हमारे साथ हैं ख़ास मेहमान। आइए आपका भी उनसे तारुफ करवा देते हैं। हमारे साथ हैं टीजीटी उर्दू एसपीवी नूरनगर से डॉक्टर असरार अहमद। सर बहुत आदाब, बहुत इस्तकबाल है आपका।
आदाब। आदाब आदाब नाजरीन।
सर जो हमारी NCERT की किताबें हैं, जो आप पढ़ते हैं, जो हम भी पढ़कर बड़े हुए हैं, उसमें एक बहुत ही अहम भूमिका सर की रहती है लेखक के तौर पर। तो सर का बहुत बहुत इस्तकबाल है और बच्चों आप भी बहुत ध्यान से इस पूरे जो आज का हमारा सबक है उसको पढ़िए, उसको समझिए और इसी के साथ हम करते हैं अपने आज के सबक की शुरुआत। लेकिन जो नंबर्स हमारे पास, आपके पास हमारे नोट हैं, आप उनके माध्यम से हमसे संपर्क कर सकते हैं, अपनी कोई भी बात आप हमसे साझा कर सकते हैं। हमारा जो ईमेल का एड्रेस है आप उसके माध्यम से भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो फिर बढ़ते हैं आगे और करते हैं आज के सबक की शुरुआत। सर हमद, अगर मैं इसकी उर्दू में मायनों की बात करूं तो कहते हैं नज्म, लेकिन इस नज्म को भी अगर समझना हो तो आपकी ज़रूरत है, समझाएं हमें भी और हमारे बच्चों को भी।
जी, सबसे पहले आदाब बच्चों और जो असातिज़ा देख रहे हैं उनको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत आदाब। आज जो हम सबक पढ़ने वाले हैं वो हमारी बिल्कुल नई किताब जो अभी फ़िलहाल NCERT ने लॉन्च की है, उस किताब का पहला सबक है हमद। बच्चों और असातिज़ा, आपके लिए मैं हमद शुरू करने से पहले कुछ इम्पॉर्टेंट बातें शेयर करना चाहूँगा, ख़ास तौर से असातिज़ा के लिए। और असातिज़ा के लिए है कि ये जो किताब है सितार, इसका नाम बिल्कुल आपको मुनफरिद नज़र आ रहा होगा। सितार असल में हिंदुस्तानी म्यूज़िक एक इंस्ट्रूमेंट का नाम है, हिंदुस्तानी एक म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट का नाम है। आपको सुन के ऐसा लग रहा होगा कि ये जो है म्यूज़िक का नाम, म्यूज़िक का नाम है तो ज़ाहिर सी बात है सितार रखा गया। इसके पीछे बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और हमारी सारी किताबों का नाम म्यूज़िक पे ही रखा गया, हिंदी का भी रखा गया है, इंग्लिश का भी रखा गया है, उर्दू का भी रखा गया है।
हाँ, ये आपने बहुत
इसके पीछे एक लॉजिक है, वो ये है, ख़ास करके असातिज़ा ध्यान दें कि बच्चों के अंदर से हमें इंजॉय, असल में लर्निंग विदाउट बर्डन, हमें हमारा ये कंसेप्ट है जो कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 का एक कंसेप्ट है कि बच्चा बगैर बोझ के पढ़ाई करे और उसकी पढ़ाई जो है जॉयफुल हो, वो उसको मज़ा आए और पढ़ाई में जब मज़ा ले तो बच्चा स्कूल की तरफ आए। और जाहिर सी बात है कि म्यूज़िक जो है हमें सुकून देता है, हमें जॉयफुल देता है और हमें एक तरह का सुरूर मिलता है, मज़ा आता है। इसलिए इस किताब का नाम म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट पर रखा गया। दूसरा ये है कि हमारी म्यूज़िक, हमारा हिंदुस्तान जो है म्यूज़िक बहुत कदीम है और हम बच्चों को उनके रूटेड नेट से जोड़ रहे हैं, इसलिए इसका नाम भी म्यूज़िक के एक इंस्ट्रूमेंट पे रखा गया। तो दो चीज़ें वाज़ेह हो गई। और जब इंसान परेशान होता है, आप ध्यान दें एक बार कि जब इंसान परेशान होता है तो कहीं ना कहीं वो म्यूज़िक सुनता है, सा सुकून मिलता है उसको। तो इस किताब के ज़रिए हम एक मैसेज देने, और इस किताब को जब आप देखेंगे तो इसमें वो चीज़ें मिलेंगी आपको। एन ई पी 2020 या कौमी दरसियात का खाका 2023 को आप इस किताब में महसूस करेंगे। इस किताब के बारे में असातिज़ा ध्यान दें, इस किताब में जो इलस्ट्रेशन है, ख़ास तौर से जो तस्वीरें हैं, वो तस्वीरें बिल्कुल सबक को वाज़े कर रही हैं। वो तस्वीरें इधर उधर से नहीं बल्कि बिल्कुल सबक के एक लफ्ज़ पे बनाई गई हैं, उसको ध्यान में रखा गया है। तो आपको पढ़ाते हुए इसका ख्याल रखना है कि बच्चों को इन तस्वीरों के ज़रिए, ये तस्वीरें बोल रही हैं और बच्चे तस्वीरों को देखते हैं। और हमारी किताबें इतनी खूबसूरत हैं, जब आप देखेंगे इस किताब को तो आपको तस्वीरें ही देख के बच्चा उलटता हुआ चला जाएगा, उसको मज़ा आएगा। और जब आप पढ़ाएंगे इसको, जैसे मैं अभी नज़्म पढ़ाने वाला हूँ हमद, तो आप देखेंगे कि इस नज़्म को तस्वीरों के ज़रिए मैं कैसे वजाहत करता हूँ।
यानी कि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसके तहत पूरी तरीके से अ, इसको इसमें फॉलो किया गया है और उसके अकॉर्डिंग इस किताब को अ, बनाया गया है। हर एक हर्फ आप कह रहे हैं और हर एक चित्र जो भी है वो पूरी तरीके से अ, इसके अकॉर्डिंग है। तो फिर सर बढ़ते हैं आगे और समझते हैं क्या है ये जो पहला सबक है नज़्म।
जी, पहला सबक नज़्म है। अच्छा, इसमें जो आप बात कर रही थी एन ई पी 2020 की, तो इसमें ज़ाहिर सी बात है, हमने किताब को बनाते हुए इंडियननेस का ख्याल रखा है, रूटेडनेस का ख्याल रखा है।
जी।
इसको पांच पांच उसमें इकाइयों में बांटा है। पहला ख़ानदान है, ख़ानदान के तहत कुछ चैप्टर हैं, कौमी एकजहती के तहत कुछ चैप्टर हैं, माहौल के तहत कुछ चैप्टर हैं, तहज़ीब है, सेहत और ग़िज़ा के ताल्लुक़ से कुछ चैप्टर हैं। इसमें बच्चे की तनकीदी सोच को भी हम आगे ले जाएंगे और इसमें जब एक्टिविटीज़ देखेंगे, आप मश्क देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि बच्चा कहीं ना कहीं सोच रहा है, उसको हम जहन को आगे बढ़ा रहे हैं उसको। अब हमद मैं शुरू करता हूँ। हमद ऐसी नज़्म को कहते हैं, आपने एक सवाल किया था कि हमद किसे कहते हैं।
जी जी।
हमद एक ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें ईश्वर की, खुदा की तारीफ़ की जाए। और ज़ाहिर सी बात है कि जब हम कोई काम शुरू करते हैं तो सबसे पहले, बल्कि दिन की शुरुआत भी हम प्रार्थना से ही करते हैं और किताब की शुरुआत भी हम प्रार्थना से करेंगे, ईश्वर की तारीफ़ करेंगे तो बहुत अच्छी शुरुआत होगी।
बिल्कुल, वो जो एक सुप्रीम पावर। बिल्कुल।
तो शुरू में हम नज़्म को सुनते हैं। बच्चों, आपके सामने मैं नज़्म पढ़ रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए। ऐ दो जहां के वाली, ऐ गुलशनों के माली, हर चीज़ से है ज़ाहिर हिकमत तेरी निराली, तेरे ही फैज़ से है सरसब्ज डाली डाली, पत्तों में तेरी रंगत, फूलों में तेरी लाली, तूने हमें बनाया और सोचना सिखाया, हर शय में हमने देखा तेरे करम का साया, जिस रास्ते में ढूंढा तेरा निशान पाया, खालिक है तू खुदाया, मालिक है तू खुदाया, सारा है काम तेरा, प्यारा है नाम तेरा। इस नज़्म को आपने सुना बच्चों, इस नज़्म में मज़ा आया। एक बार फिर मैं पढ़ के इसकी तशरीह करूँगा, आप ध्यान रखें। और आप अगर कॉपी और पेंसिल संभाल लें तो आपके लिए और अच्छा होगा, क्योंकि मैं इसकी मीनिंग बताऊंगा और जो मुश्किल अल्फाज हैं उसको आप लिखते चले जाइए। कह रहा है शायर, ऐ दो जहां के वाली, ऐ दोनों दुनिया के मालिक, ऐ गुलशनों के मालिक। गुलशन दुनिया को बोल रहे हैं और गुलशन बागीचे को भी बोलते हैं, और माली बागीचे में माली होता है, आपको पता ही है। तो खुदा को, ईश्वर को, अल्लाह को गुलशनों का माली बोल रहा है। जाहिर सी बात है, उसी ने क्रिएट कर रखा है पूरी दुनिया को, तो वही माली है। उसने पेड़ पौधे, चिड़िया सब कुछ उगाए बनाए, और आप हर चीज़ में देखेंगे तो उसके हर चीज़ बेहतरीन परफेक्ट नज़र आती है। हर चीज़ से है ज़ाहिर हिकमत तेरी निराली। आप आसमान की तरफ सर उठाइए और आपका सर शर्मिंदगी से नीचे झुक जाएगा, क्योंकि आप उसमें कोई ऐब नहीं पाते हैं। इतना खूबसूरत आसमान बताया, बनाया है नीले रंग का। और खुदा बताता भी है कि अगर आप आसमान की तरफ देखोगे और कोई नुक्स तलाश करना चाहोगे तो कोई नुक्स नहीं मिलेगा, आपका सर शर्म से नीचे झुक जाएगा। और जाहिर सी बात है, आप ऐसे ज़मीन पे देखिए, पहाड़ हैं, दरिया हैं, नदियां हैं, तो हर चीज़ में उसकी हिकमत निराली है। तेरे ही फैज़ से है, तेरे ही करम से मौला सरसब्ज डाली डाली। कभी देखते हैं आप डालियाँ जो है सूख हुई, सूखी हो जाती हैं, फिर थोड़ी देर, थोड़े दिनों के बाद सरसब्ज हो जाती हैं, उसमें फूल आ जाते हैं, कोपल आ जाते हैं, फिर बौर आ जाते हैं, फिर उसके बाद फल आ जाते हैं। पत्तों में तेरी रंगत, पत्ते बहुत सारे किस्म के होते हैं, सब में उसकी रंगत खुदा की, खुदा का फैज़ दिखता है। फूलों में तेरी लाली, फूल देखिए आप कितने टाइप के हैं, फूलों में तेरी लाली। तूने हमें बनाया, हमें भी ईश्वर ने ही बनाया, खुदा ने ही बनाया है। और देखिए कोई इंसान किसी से मैच नहीं करता है, इवन कि एक माँ बाप की औलादें भी सेम नहीं दिखती हैं, सब अलग अलग दिखती हैं। तो कितना ज़बरदस्त बनाया उसने। तूने हमें बनाया और सोचना सिखाया और दिमाग दिया। अगर हमें दिमाग नहीं देता तो फिर हम इंसान नहीं होते। सोचना सिखाया और सोचना सिखाया तो हमने सारी चीज़ें ईजाद ईजाद कर ली। हमने बस, ट्रेन, हवाई जहाज़, रॉकेट, समंदर, समंदरों में जहाज़, आसमानों में पहुंच गए, वहाँ हमने चांद पे झंडा गाड़ दी, हर जगह मतलब सोचना सिखाया।
बिल
हर शय में हमने देखा तेरे कर्म का साया, हर शय में, इवन कि आप उंगलियों में देखिए, हाथों में देखिए, हर जगह देखिए उसके कर्म का साया है। आप चलते फिरते देखिए, हर जगह, जिस रास्ते में ढूंढा, जिस भी रास्ते में ढूंढेंगे, आसमान में जाएं उसके रास्ते में ढूंढें, ज़मीन में चलें आप उसके रास्ते में ढूंढें, समंदर में चलें आप उसके रास्ते में ढूंढें, उसी का निशान मिलेगा। तेरा निशान पाया, खालिक है तू खुदाया, खुदाया तो सबका पैदा करने वाला है और सबका मालिक, मालिक है तू खुदाया। सारा है काम तेरा, प्यारा है नाम तेरा, तेरा नाम बहुत प्यारा है। इस नज़्म को बच्चों हफीज़ जालंधरी ने लिखा है। अब मैं बात कर रहा था इलस्ट्रेशन की, आप एक नमूना देख सकती हैं इलस्ट्रेशन का, इस किताब का ही है।
जी।
आ, मैं देखिए इस, अब ये नज़्म जो मैंने पढ़ाई है, आप देखिए पूरे नज़्म से ही पूरा इलस्ट्रेशन है,
बिल्कुल अ, क्योंकि उसमें नेचर की, प्रकृति की प्रकृति की बात हो रही है और उसी से जुड़ी हुई इलस्ट्रेशन भी है कि पूरी तरीके से Every colour of the nature हर एक रंग, हर एक खूबसूरती और हर एक शय इस अ, उस डिस्कशन में है।
पूरा नेचर है। देखिए पहाड़ है तो आपको उर्दू समझ में नहीं आ रही, लेकिन देखिए मैंने पढ़ाया और आपको समझ में आ गया।
जी, बिल्कुल।
तो इसी तरह बच्चे के अंदर भी, और बच्चा शौक से इसको देखेगा और बच्चों को भी समझ में आ रहा होगा, तो टीचर को ये आपको बिल्कुल खोल के बताना है।
क्योंकि हमारे बिल्कुल।
बकिया इसको पढ़ाने के बाद पार्क, साथ वाले पार्क में ले जाइए, इसको बिल्कुल लाइव दिखाइए कि ऐसा है, और इलस्ट्रेशन बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह कर रहा है।
क्योंकि जॉयफुल लर्निंग ये एक बहुत बड़ा अ, पर्पस है, ये बहुत बड़ा उद्देश्य है।
बिल्कुल। हाँ।
जी।
अच्छा, इस तस्वीर को दिखा के हम बच्चे से उसकी ज़बान में बात भी कर सकते हैं, क्योंकि बच्चा फाउंडेशन स्टेज से आ जा आ रहा है और फाउंडेशन स्टेज से इब्तिदाई दर्जे में आ रहा है और उसको मिडिल की तरफ जाना है, तो बच्चा बोलना सीख गया है।
जी।
अब वो अपनी ज़बान में कुछ भी बोले, आपको सुनना है। बच्चा इतनी अच्छी तशरीह करेगा इसकी कि आप सोच भी नहीं सकते। और टीचर को, उस्ताद को ये कोशिश करना है कि क्लास के हर बच्चे तक उसको पहुंचना है, क्लास के हर बच्चे को उसको बुलवाना है। ये तस्वीर आप उसको दिखाएंगे तो ये तस्वीर के ज़रिए हर बच्चा बोलेगा।
बिल्कुल, नेचर से कनेक्ट होगा बच्चा।
बिल्कुल। अब थोड़ा सा वक्त की तंगी की वजह से मैं आगे बढ़ता हूँ।
जी।
पढ़िए और समझिए। वो मीनिंग है हमद, खुदा की तारीफ मैंने बताया है, खुदा की तारीफ में कही जाने वाली नज़्म, जहान दुनिया, वाली मालिक, गुलशन बाग, हिकमत दानाई अक्लमंदी, फैज़ फ़ायदा भलाई, सरसब्ज हरा भरा, शय मतलब चीज़, करम मेहरबानी, खालिक बनाने वाला पैदा करने वाला। अब ये थोड़ा सा ये किताब अलग है उस इब्तिदाई उर्दू से, क्योंकि उसमें आपको कॉपी में लिखना था, अब आपको वर्कबुक के तौर पे यही इसी किताब में ही लिखना है। तो ये नीचे डॉट डॉट जो दिया हुआ है बच्चों, ये ख्याल से देखिए। अच्छा ये देखिए सितार दिख रहा है आपको, इसी के नाम पे आपका बुक रखा गया है।
जी।
दोनों जहां का वाली कौन है? अभी आपने पढ़ा और मैंने नज्म में समझाया, दोनों जहां का वाली खुदा है। खुदा ने हमें क्या सिखाया है? खुदा ने हमें सोचना सिखाया है। इस नज्म में खुदा के लिए कौन कौन से अल्फाज आए हैं? खुदा के लिए इस नज्म में बहुत सारे अल्फाज आए हैं। वाली आया है, माली आया है, खुदाया आया है, खालिक आया है। आपको और भी अल्फाज अगर कुछ मिलते हैं तो अपनी तौर पे लिख सकते हैं। किन किन चीज़ों में आपने खुदा की निशानी देखी या महसूस की? आपने खुदा की निशानी एक तो नेचर में, आसमान में, हर जगह आपको दिखती है।
नेचर में, प्रकृति।
जहाँ भी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं। आप अपनी ज़बान में खुदा के लिए कौन से अल्फाज इस्तेमाल करते हैं? बच्चों आप बहुत होशियार हैं, आपको आता है कि आप कौन से अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको अपनी तरफ से कीजिए और आप अपनी सोच में इजाफ़ा कीजिए। और असातिज़ा से भी मेरी गुजारिश है कि बच्चों को बिल्कुल फ्री छोड़ दिया जाए ताकि उनकी तनकीदी सोच बढ़े। तो ये सवाल उनको खुद करने दें।
मिसरे मुकम्मल कीजिए। आप ऊपर शेर पढ़े पढ़े पढ़ा ही है तो हर चीज़ से ज़ाहिर डॉट डॉट डॉट, हिकमत तेरी निराली। आप खुद कर सकते हैं इसको। तेरे ही फैज़ से है सरसब्ज डाली डाली, तूने हमें बनाया और सोचना सिखाया डॉट डॉट, जिस रास्ते में ढूंढा डॉट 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 क्या आएगा, तेरा निशान पाया, प्यारा है नाम तेरा। इससे पहले क्या है, आइए देख लेते हैं एक बार। सारा है काम तेरा, प्यारा है नाम तेरा।
प्यारा है नाम तेरा।
दिए हुए अल्फाज को उलट कर मिसाल के मुताबिक नया लफ्ज बना। ये देखिए कितना जबरदस्त एक्टिविटी आ रही है। इसको उलटना है, जैसे सर है तो रे को उलट के सीन की तरफ लाना है तो रस हो गया।
हम्म।
बच्चों को मजा आएगा और बच्चों को ये एक्टिविटी करने में मजा आएगा।
बिल्कुल, मज़ेदार एक्टिविटी है।
और बच्चे की ये नाम, नाम को उलट दीजिए तो मान हो जाएगा, ऐ या हो जाएगा, हर रे हो जाएगा, मालिक तो कलाम हो जाएगा ये।
हम्म।
तो ऐसे ही और सारे एक्टिविटी, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। इसमें दिए गए अल्फाज के आखिरी हर्फ को हटाकर नया लफ्ज बनाइए। बहुत आसान और बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिविटी है। हिकमत में ते हटा दीजिए तो हुक्म हो गया, रंगत में ते हटा दीजिए तो क्या हो गया, रंग। सब्ज में जे हटा दीजिए तो सब, तेरी में ये हटा दीजिए तो तीर हो गया, दूसरा एक लफ्ज बन गया। ऐसे बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए। तो इस इन लफ्ज़ों को पढ़ना है और लिखना है आपको। आगे एक्टिविटी देखिए, हम आवाज़ लफ्ज़ों को जोड़ के, हम आवाज़ लफ्ज़ों के जोड़ मिलाइए। खुदाया, सिखाया, लाली, डाली, सारा, प्यारा, काम, नाम। दिए गए लफ्ज़ों के हुरूफ मिसाल के मुताबिक अलग करके लिखिए। ये मिसाल के मुताबिक लिखा है हिकमत, हे काफ मीम ते, तो ये चार हुरूफ है, तो चार हुरूफ को मिला दिया हमने तो ये हिकमत बन गया। ऐसे फैज़, फैज़ में तीन हुरूफ हैं, फे ये ज़ो ज़्वाद, तो ये फे ये ज़्वाद तीनों हुरूफ को अलग करके लिखना है बच्चों। और उर्दू में आपको पता है, आपको सिखाया भी गया है कि जब उर्दू के हुरूफ जुड़ते हैं तो वो आधे कई कई सारे लफ्ज़ आधे यूज़ होते हैं और कई सारे लफ्ज़ पूरे यूज़ होते हैं, तो आपको इसका ख्याल रखना है। लेकिन जब अलग अलग लिखेंगे तो पूरे लिखे जाएंगे। जैसे हिकमत में देखिए हे काफ मीम ते पूरा लिखा हुआ है, तो फैज़, फैज़ में देखिए फे आधा है, लेकिन जब अलग लिखेंगे तो फे पूरा हो जाएगा, ये पूरा हो जाएगा, ये पूरा होके उसमें नुक्ता नहीं आएगा। निशान, निशान में नून शीन अलिफ नून, खालिक खे अलिफ लाम काफ, गुलशनों, अब देखिए जितने कॉलम बने हुए उतने ही लफ्ज हैं, गाफ, लाम, शीन, नून, वाव और नून गुन्ना। नून गुन्ना उसको कहते हैं जो बेगैर नुक्ते के नून होता है। अब आपके लिए फिर काम आ गया, खुदा ने हमें बेशुमार नेमतें अता की हैं। जाहिर सी बात है बहुत सारी नेमतें अता की हैं, उनमें से चंद नेमतों को लिखिए। इसमें भी मैं आपकी कोई मदद नहीं करूंगा और आप चाहे भी रहें कि मेरी कोई मदद ना करें, आप खुद से लिखिए। आप बहुत होशियार हैं, आपको खुदा की सारी नेमतें पता हैं, आप इसको खुद से लिखिए और हमें भेजिए इसको लिख करके। असातिज़ा के लिए जो हिदायत थी उसको मैंने बता दिया। एक हिदायत ये भी है असातिज़ा के लिए कि और बच्चों के लिए भी कि इस नज़्म को लय में पढ़ा जाए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। मेरी आवाज़ बहुत अच्छी नहीं थी इसलिए मैंने लय में नहीं पढ़ा है। बच्चों को बुलंद आवाज़ से नज़्म पढ़ने का मौका दें, बच्चों को नज़्म पढ़ने का मौका दें और मुनासिब हो तो उस्ताद एक दिन सिर्फ नज़्म ही पढ़े और कोई काम ना कराए इसमें। आपका एक और काम आ गया, रंग भरिए।
जी।
बच्चों को बहुत मज़ा आता है, पेड़ बना हुआ है, इसमें आप अपने हिसाब से जो मन करे वो रंग भरिए, बिल्कुल छूट है, कोई टोकेगा नहीं आप।
बहुत मज़ा आता है। रंगों से बहुत प्रेम होता है। अच्छा, ये पूरे तरीके से ये जो पूरा पैटर्न है वो अ, बच्चों की जो इमेजिनेशन है, एक तो अ, जॉयफुल लर्निंग प्लस जो इमेजिनेशन है उसको एनहांस करने की कोशिश की गई है कि अपनी कल्पना के रंग आप भरिए, जो रंग आपको अच्छा लगे, क्योंकि रंग जोश का एक प्रतीक होते हैं और जोश तो बच्चों में बहुत होता है।
जी बिल्कुल, यही एनईपी भी बात कर रहा है कि हमें बच्चों को ही सेंटर करना है और इसी बच्चे को सेंटर करके सारी चीजें चल रही हैं और हम लोग सब सारे असातिज़ा उसी पे काम कर रहे हैं, तो बच्चों को मजा आए।
बिल्कुल। जी।
अब देखिए रंग भरने में बच्चा कितना मजा लेता है।
बिल्कुल।
एक लतीफ़ा भी डाला है इसमें, सुनिए।
जी।
बाप बेटे से, बेटा तुमने नाना के खत का जवाब क्यों नहीं दिया? बेटा, अब्बू आपने ही तो कहा था कि बड़ों को जवाब नहीं दिया करते। तो हर सबक में हमने लतीफ़े, चुटकुले, कहानियाँ डाली हैं छोटी-छोटी, आप एंजॉय कर सकते हैं।
<laughs> जी। हुँ।
और इसी पे मैं अपने सबक को ख़त्म करता हूँ। बच्चों, मज़ा आया होगा।
बिल्कुल मज़ा आया होगा हमारे बच्चों को और इसी के साथ सर आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने बहुत ही बेहतरीन अ, तरीके से बच्चों को समझाया, अ, बताया और मुझे पूरी उम्मीद है कि बच्चों ने भी इसका बहुत आनंद लिया होगा। बहुत शुक्रिया सर, बहुत ज़्यादा शुक्रिया।
शुक्रिया आपका।
तो इसी के साथ बच्चों, जो बातें आपको इस अ, सबक के बारे में सर ने समझाई उसका भी ख्याल रखें और वो बातें, वो सीख जो जीवन के लिए आपको दी जाती है उसका भी ख्याल, जो आपके बड़े आपको देते हैं उसका भी ख्याल रखें और खुश रहे, प्रसन्न रहे। नज्म को पढ़ें या फिर कोई और सबक पढ़ें, उसको दिल से पढ़ें, दिमाग से समझें और याद रखें और सबसे महत्वपूर्ण बात, हमेशा खुश रहें। अभी के लिए इस सेशन में इतना ही। नमस्कार।